नमस्कार साथियो मैं मनिशा बागोरा आदम एकेडेमी के प्लाटफॉर्म पर आपका स्वागत करती हूं देखिए हमारी आज जो है पाच्वी क्लास है ये और हमने दो टॉपिक हमने पूरे कर लिये हैं एक तो है आपका महेश्वर सुत्र और एक है आपका संग्या प्रकरण में ही आप अलग से टॉपिक करके पढ़ाया है क्योंकि इसमें से कोशन आते हैं और वो है आपका उच्चारन इस्थान और प्रयतना तो आज हम शुरू करने जा रहे हैं आपके उच्चारन इस्थान और प्रयतन की बात करेंगे तो सबसे पहले हम इसके अंतरग जो हमने अर्थ बताया है वो मैंने लिखा है आपको तुला लेकिन ओता तालू है यह थोड़ा सा कड़बड हो गया था रनिंग में मुझे पता भी नहीं पड़ा इसलिए आप इसको क्रप्या जो है यह तालू पढ़े तालू आदी तो यह पढ़ें जो मैंने लिखा है उ सब्सक्राइबादा मैं के अगर हम बात करने तो वर्णों का प्रत्तम उत्पत्य श्थल है वह क्या कहलाता है उसि को हम उच्ठार उस्थान कहते हैं तो आपको यह बहुत ही ध्यान से पढ़ना है कभी-कभी पूछ लेते हैं कि जैसे कव वर्णस्य उचारन इस्थानमस्ती इस तरीके से जो है आपको पूछा जा सकता है इसलिए हमको यह पढ़ना जरूरी है जा सकता नहीं है शायद पूछे पूछते ही पूछते हैं इसलिए आपको तो जो वर्णो का जो उत्पति स्थन है इना वर्णो का उत्पति स्थन उचारन इस्थान कहलाता है नमबर बन तो आपका यहां पर हम यहीं है फिर आता है देखें दूसरी बात अगर कहें तो सामानी तहां सामने तह कितने साथ उच्चारण स्थान माने जाते हैं सामने तह बात करें तो उच्चारण स्थान कितने माने जाते हैं साथ माने जाते हैं ठीक है न यहाँ पर यह बात दिया रखनी है सकेंद अगर देखें तो हैं आपका पाणी निया शिक्षा के अनुसार आठ उच्चारण इस्थान माने गए है ठीक है अना समने तह कहा जाए तो कितने उच्चारण इस्थान है आपके समने तह अगर कहा जाए तो साथ उच्चारण इस्थान माने गए है और पाणी निये शिक्षा के अनुसार देखा जाए तो कितने आठ उच्चारण इस्थान माने गए है इन साथ में पाणी निये जो है एक और जोर दिया है कौन-कौन से है हम अभी देख लेते हैं तो जो उच्चारन स्थान है, साथ उच्चारन स्थान, वो मैं आपको बता नहीं हूँ, उच्चारन स्थान, ठीके, पहला है आपका कंठ, ठीके, दूसरा होगा आपका तालू, तीसरा होगा आपका मूर्धा, चोता होगा आपका धन्त, पाचा होगा आपका नासिका, ठीके, ताक कर लिखते चले जाएंगे आप लोग, ठीके, छटा होगा आपका ओस्थ, ठीके न, और आपका लास्ट होगा, जिवहा मूल, जिवहा मूली यह जिवहा मूल भी हम इसको कहते हैं, ठीके न, साथ का साथ आप लोग इसको उतारते रहेंगे, ठीके यह तो है सामानी तह, जो कौन बात कर रहा है, सामानी तह संस्कृत में, कितने उच्चारन इस्थान बताए गए है, आपके साथ उच्चार तो 8 उच्चारन स्थान, किसके द्वारा बताई गए हैं, पाणिनिया, शिक्षानु स्थार, चीके, कितने उच्चारन स्थान बताई गए हैं आपके, टोटल 8, देख लेते हैं, पहला है आपका कंठ, दूसरा है आपका टालू, तीसरा होगा आपका मुर्धा, चोता होगा आपका धन्त, पाच्वा जायेगा आपका नासिका, फटा आजायेगा आपका आउस्थ, तात्वा जायेगा आपका जिवहा मूल या जिवहा मूलीर, ठीके, और आठा होगा आपक पूरस ना आठा क्या होगा आपका पूरस ये एक अलग से पाणी नी द्वारा पाणी नी द्वारा बताया गया है ठीके अना अरीवार समझ में कैसे होगा देखे उच्चारन इस्थान समन्य रूप से साथ है और पाणी नी शिक्षा के अनुसार अगर देखा जाए तो उच उच्चारन इस्थान आठ है इन साथ में केवल इस एक को इन्होंने और जोड़ा है जिसे उरस कहा गया है समझ में आगई बात लिखते रहेंगे साथ का साथ ताकि आप लोग आराम से साथ में इसके नोट्स भी बना सके चले उच्चारन इस्थान की तरफ चलते हैं सुत्र है इसका जो आपका सुत्र कोन सा होगा वह होगा अ कुह विसर जनिया नाम कंठ है अब इसको हैं क्या करेंगे इसको अलग-अलग कर देते हैं औ, कू, ह, और ये क्या हो जाएगा आपका, विसर्ग, इनका उच्चारण किसके द्वारा होता है, कंठ के द्वारा होता है, किसके द्वारा होता है, कंठ के द्वारा, यानि कि आपका आगया औ, और देखो साथ में आ भी आ जाएगा, ठीके, आ के साथ आ भी आ जाएगा, कु यानि कि कवर्ग तो पूरा कवर्ग ले लेंगे हम कवर्ग यानि कि क ख ग ग अंग ठीके कवर्ग के पांचों ही वर्ण इसके अंतरगत आएंगे यानि कि क होगा तो भी कंठ के द्वारा उचरित होगा ख होगा तो भी कंठ के द्वारा और ग होगा तो भी कंठ के द्वारा उसका उचारण किया जाएगा फिर आपका आता है ह, ठीके, क्या आजाएगा ह, और एक आएगा आपका विसर्ग, विसर्ग का उचारण भी किसके द्वारा किया जाता है, कंठ के द्वारा किया जाता है, तो आपके यहाँ पर अगर हम देखें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो अक्षर वैसे है, नो वर्ण, अब देखो, इसको जो है, हम वर्ण नहीं कहते हैं, फिर भी इसका, सिर्थे के रूप में हम प्रयोग करते हैं, यह क्या है, अयोगवाह है, आपको द्यान है, आप लोगों को, ठीके ना, तो इन सब का जो उचारण होगा, वहाँ कंठ के द्वारा कि किया जाएगा, यह ना, तो सुत्र आपको बस इतना से याद रखना है, क्या याद रखना है, अपुह विसरजनिया नाम कंठ ह, कोई सा भी वर्ण आ जाए इन में से, यह ना, उसका जो उचारण स्थान होगा, वहाँ कंठ माना जाएगा, आगई पर समझ में, ठीके, नेक आहका ई है, यहां से निकालेंगे देखो, अब ई के साथ, इसका ई भी आजाएगा, ई हे, अब निकालेंगे आपको, यह ना, यह ना, द्यान अपना है, तो इसके साथ, जो होगा, यहना, क्या होगा, च, ठ, ज, ज, न, ठीक है? यह हो गए, चवर्ग के पाचोवन, और क्या कह रहा है यह, यह निकाल दो, और फिर उसके साथ है शह, यह केसा शह है, तालवी शह, इसलिए शह को क्या कहते हैं, तालवी शह कहते हैं, जो हम शंकरवाला शह हम जो बोलते हैं, उसको हम तालवी शह क्यों बोलते हैं, क्योंकि उसका जो उच्चार न स्थान है वहाँ क्या है तालू माना गया है यहाँ पर भी यही होगा जो सेन यहाँ पर है वही बस आपको सूत्र याद रखने है क्या याद रखने है आपको सिर्फ सूत्र याद रखने है सूत्र के द्वारा ही आप क्या कर सकते हो आसानी से एक एक ब तो आपको सारे वर्ण इसके अंतरगत मिल जाएंगे यह देखो पूरा संस्कृत जो है पूरा सुत्रों के अनुसार चलता है बिल्कुल गणित के रूप में जैसा आप गणित पढ़ते हैं उससी तरीके से अब आते हैं आपका नेक्स्ट है रीटू रसाना मुर्धा तो मुर्धा जो उच्चारण स्थान है उसके द्वारा कौन-कौन से वर्ण बोले जाते हैं रीटू रसाना मुर्धा यानि के आपका आग्या री इसमें री बड़ा भी आ जाएगा दोनों री आगे फिल्टू आणा क्या आग्या टू ठू डू डू अना यह पाचों की बर आपके ट कार के अंतरगत या ट वर्ग के अंतरगत आते हैं इसके अलावा आपका यहां से ले लेंगे हम र र आग्या इसके बाद देखिए यह आग्या आपका मुर्धन्य श याना इस श को क्या बोलोगे आप मुर्धन्य श याना शंकरवाले श को हम क्या बोलते हैं ताल अविश, क्योंकि तालू के द्वारा उसका उच्चारन होता है, मुर्धन्यश यानि मुर्धा के द्वारा उसका उच्चारन होता है, ठीक है, क्लियर हुआ, तो ये चीज है आपका, ये जो वर्ण है, ये जो वर्ण है आपके, वो किसके द्वारा बोले जाएंगे, मुर्ध मुर्धा के द्वारा, यानि मुर्धा के द्वारा उच्चरित होंगे, मुर्धा से उच्चरित होने वाले ये सारे बन है, याद क्या रखना है, कौन सा सुत्र रखना है, रिटू रसानाम मुर्धा, ठीके, इसी तरीके से बाचाएंगे हाम, रिटू लसानाम धन्ताह, यान आप यहाँ पर देखिए, निकालिए आपका ल्री, ठीक, अना, दिर्ग नहीं होता है ल्री का, आपको पता है, बता दिया है, एक तू, तू से निकालेंगे, त, थ, द, ध, न, ठीक है, यह पाचो जो बर्ण हैं आपके, यह आपके जो पाचो बर्ण हैं, वो कौन से होंगे, कौन से होंगे, द, यानि दात से उचरित होने वाले होंगे, फिर इसमें देखिए आ रहा है आपका ल, ल, यानि कि स, अब यहाँ पर कोगे दात से कैसे उचरित करेंगे, जो आपकी जिबहा है, यानि वो जो है आपकी दात से आकर टकराती है, ठीक है, इसलिए यहाँ पर यह जो वर्ण है आपके, वो सारे किसके द्वारा उत्चरित होंगे, दंत के द्वारा उत्चरित होंगे, कौन-कौन से, री, तू, यानि कि तथा, दधना, ला, और स, ठीक है, ठीक है, तो शाव भी आपको पता चल गए, यह ऐसा जिशा है, हम बोलते हैं, गाट वाला शा, कभी-कभी हम ऐसा भी बोल दते हैं, तो यह तो हो गया आपके तालव्य, और यह वाला शा हो गया, सत्कोन वाला जिसको हम बोलते हैं, उसको हम कहेंगे, मुर्धनिय, ठीक है, और यह जो आपका सा होगा, वो कैसा होगा, धंत्य। तब मिल्सा के बारे में भी आपको पता चल गया तीनों ही शौक किस प्रकार से होगे इसके बारे में भी हमने आपको बता दी। तीके यहां से आगे चले अब अगर आगे चलते हैं आगे देखिए यह पांगल नाना नासीका चर। अब जो है आपके नासिकव के द्वारा जिनका उच्चारण किया जाता है यानि कि जब भी आप इन वर्णों का उच्चारण करेंगे तो हवा जो है आपकी नाक से बाहर निकलेंगी कैसे बोलेंगे इसको यमंगन नाना नासिका च और नासिकव के द्वारा जो उच्चरण वर्ण है वहाँ कैसे है एक आपका यमंगन ना ये कौन से है आपके पंचम वर्ण जिसको हम बोलते है पंचम वर्ण सभी वर्ण के पंचम वर्ण जो है वहा किस से उच्चरण होंगे उनका उच्चारणिस्ठान क्या होगा नासिका ठीके यहाँ तक हम आ गए यहां तक हम आ गए आप देखिए कुछ वर्ण ऐसे हैं जो सिर्फ एक उच्चारण स्थान से उच्चरित होते हैं या बोले जाते हैं और कुछ वर्ण ऐसे हैं जिनका उच्चारण स्थान दो-दो माने गए हैं देखिए आपके जो यह यह मंगर्ण न है यह भी जो है इनका उच्चारण भी दो उच्चारण स्थानों से किया जाता है वो मैं आपके बाद में बताती हूँ और आगे जो अभी हम देख रहे हैं जैसे यह आपका है आई दै तो कंठ तालू यानि कि आपका ए और आई यह दोनों जो वर्ण है यह आपके बोले जाते हैं कठ और तालू यानि दो उच्चारण स्थान से बोले जाते हैं एकजाम में प्रश्न पूछा जाता है कि कौन से इसे वर्ण है जिनको दो उच्चारण स्थानों के द्वारा उच्चरत किया जाता है तो आपके यह भी हो सकते हैं, 5 तो यह हो गए, 1, 2, 3, 4, 5, 2 यह हो गए, आगे और है, वो बताती हुई चली जाओंगी, तो I दै तो हो, क्या हो गया, I दै तो हो, कंठ तालू हो, यानि कि A और I का जो उच्छार निस्थान है, वहाँ कौन सा है, कंठ और तालू है, ठीक है, next चले, चलो, लेश्टे आपका, O, 9, 2, 5 यानि कि यह भी दो बार, याना, दो जो है, उच्छार निस्थानों से बोला जाता है, एक तो क्या आ गया, यहां से आपका, O, और एक आ गया, आपका, O, ठीक है, यानि कि O, और O, किस्छे बोला, किस्छे उच्छरित होता है, कंठ और तालू, य यानि कंठ और O, के द्वारा बोला जाता है, कंठ और तालू, ठीक है, फिट एक आपका, यहां पर आता है, वकार अश्य दंत और तालू, यानि व भी एक ऐसा, वन है, जिसका उच्छारन, दो उच्छारन स्थानों के साथ बोला जाता है, या वकार, केवल वकार लिखा यानि की सिर्फ व, वक इसके द्वारा बोला जाता है, उसका उच्छारन स्थान क्या है, वका दंत और और ओस्ट, दोनों को मिला कर, जो है, बोला जाता है, अगर आपको ऐसा समझ में नहीं आता है, तो आप बोल कर भी इसको जो है, डेख सकते हैं, ट्राइ कर सकते हैं, ज बोलोगे, ओ, आओ, तो आप देखोगे, हैना, होट के शेप बनेंगे, और घले में से भी, मतलब कंठ में से भी आपके आवाज, जो है, यहां से भी आपकी उच्छारन होगा, तो इस तरीके से हम इसको उच्छारत करके भी सीख सकते हैं, ठीके, फिर आता है, आपका उनमें सबसे लास्ट में है आपका जिवा मूल, आप जिवा मूल क्या होता है, देखे, एक साइन है, आपको मैंने पहले भी बताया था, जो आपके आयोग वहाँ है, उसके अंतरगत ये आते हैं, अर्ध विसर्ग में, इनका जो साइन होता है, वो ये होता है, आदा विसर ठीके, अर्ध विसर्ग हम इसको कहते हैं, लेकिन यहाँ पर जब हम जिवा मूलियस से जिवा मूलन की बात करते हैं, तब यहाँ पर जिवा मूलियस से जिवा मूलन की बात करते हैं, तब यहाँ पर जिवा मूलियस से जिवा मूलन की बात करते हैं, तब यहाँ पर जिवा कख ठीक है इनकी यह क्या है यह अर्ध विसर्ग है यह साइन किसका है अर्ध विसर्ग का यह अर्ध विसर्ग का साहिन है तrick हे आपका नेक्स देखते हैं नासिक अनूस्वार रष्य यानि कि नासिका के दुआरा जो अनुस्वाद है अपका अनुस्वार जो आपका ये चिन्न है ये भी आयोग वहाँ है धियानत है आपको जो पिछली ग्रास में मैं आपको बताया था तो अनुस्वार को जो उत्चारण है वह वे किसके द्वारा किया जाता है नासी का द्वारा जैसे आप लिखते हैं चंचल आप बोलिए चंचल तो आपकी जो यह अनुस्वार है इसका उत्चारण कहां से होगा आपका नाक से होगा हवा जो है आपकी नाक से बाहर निकलेग ठीक है, Kayla, हो गया, तो यह है आपके उचारन-स्थान, ठीक है, टोटल हमने साथ पड़े हैं, कौन से दो-दो वाले हैं, वो भी है, फिर भी मैं आपको बता देती हूं, देखे, आप यहां पर हम बात करते हैं, ऐसे उच्चारण स्थान जिनके जो है ऐसे उच्चारण स्थान जिनका नहीं ऐसे नहीं लिखेंगे ऐसे लिखेंगे ऐसे वर्ण जिनका उच्चारण दो उच्चारण इस्थान द्वारा किया किया जाता है ठीके एसे वर्ण जिनका उच्चारण दो उच्चारण स्थान द्वारा किया जाता है नमबर बन बता दिया था आपको यमंगन ना देखेंगे इसको देखिए यमंगन ना नासिका यानिकी इनका उच्चारण इस्थान किसके द्वारा किया जाता है नमबर बन यानि कि इन पाचों ही वर्णों को हम नासिका के द्वारा बोलते हैं इसको अब आप देखिए जो आपका ये है ये किसके अंतर गताता है? चवर्ग का पाँचवा वर्ण है चवर्ग का क्या है पाँचवा वर्ण इसका मतलब जो इचू यशाना अभी हमने पढ़ा है क्या पढ़ा है इचू यशाना तालू तो इसका जो एक उच्चारन स्थान होगा वहाँ क्या होगा आपका तालू होगा तो इसका मतलब जो आपका ये है इसका नासी का और तालू दोलों ही आपके उच्चारण स्थान होंगे इसी प्रकार से आपका म, पफबबबब, म यानि कि म को अगर हम देखे तो कौन सा है ये पवर्ग, पवर्ग का पाच्वावण है तो इसका मतलब नासी का तो इसका है इसके साथ क्या हो जाएगा, ओस्थ। पद मानिय औस्था ओ ठीक है औस्थ इसका भी हो जाएगा फिर और गया आपका अंग काखगंग यह आता ना पाचवावन को का पाचवावन है यह इसका अदलब यह नासी का धन्द कंट दोप के द्वारा ही इसका उच्चारण किया जाएगा ठीक है फिर बच्चा आपका न टठडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडड और इसके साथ क्या हो गया दन्त वोगया ठीक है समझ में आ गई बात अप देखो आपको यहाँ पर देखना है यह जो आपके पंचमवर्ण है इनका जो आपका एक उच्चारन इस्थान तो क्या है नासिका है और एक इनके वर्ग के अनूसार इनके उचारण इस्थान बताए गए है ठीक है हो गया आगे चलो चलिए अब देखे ये पांच वर्ग तो आपके जो पांच वर्ग में अभी बताए है वो कोंसे है वो दो नुचारण इस्थानमर के द्वारा बोले जाते हैं अब आपका है एक हापका एक और आई तीक कि यह कुर्ण होंगे आपके इसके घ्वारा पढ़ी जाते हैं अभी मुझे जस्ट पताया है है एक तो कंठ तानू इसका मतलब कांठ और किसके दुवारा तंधु के दुवारा बोले जाते हैं आप दिश्वा आउधु तो यानिकी ओ और आउधु यह किसके दुवारा रहें जाएंगे कांठ और और वोस्च के दुवारा और एक दाश्च के दुवारा और एक दाश्च का आता है वर का यानिकी वर यानिकी दांत और और वस्च के दुवारा जो यह उच्छरित होगा किसके दुवारा ज वश्चारण दावरा उनका वश्चारण चाहता है फांस का आपके यह हो गयर थोड़पांस आपके गरें प्ली यह स्लाइड वह बरें ओग़रेंग हो ठीटिटिइ इसको साते साथ आठ आता आते रहना बहुत इंपरेंटैन्ट है वकारश्टी अग्य हो जो है वागार दाशे हम जता है लो कि फ्रत्रह औरन जाँ Act जब विब्न मतला है जब भी है वन करtım करते हैं तो उसके द्वारा जो आंतरिक प्रयास करते हो उसे हम यत्न या प्रयत्न कहते हैं जो आपका आप्यांतर और दूसरा है बाहिए यत्न करते हैं कि यह जो आपका आप्यांतर यत्न है उसके बार के जब लुक्तकों करते हैं तो उससे पहले वर्णों के उचावण से पहने जो आंसरित प्रयास किये जाते हैं उसे क्या कहते हैं आभ्यान तक पहतना क्या कहीं आभ्यांतर प्रतन यानि कि आप जब वर्ण का उचारण करते हैं उसके पह XL करते हैं उसे हम करते हैं आभ्यांतर प्रतन अब इस पहले से प्रतने उचरण करते हैं तो वर्णों के получится लुग करें में वर्णों के उच्छार के बाद जो आंतरिक ये जाते हैं ठीक है अब यांतर में क्या करो गया पहले परहोगी उच्छारं के पहले और बाद में ये जयाल है कड़ें आमको आंतरिक प्रयात ही हिगे यह आपके उच्छारं के पहले जो आंतरीक प्रयास करते हैं वो आभी आंतर के पहले रहाते हिए और जो आप बर्णों के उचारां के बाद जो आप अंत्री प्रयाक्स करते हैं वह बाहिये प्रत्न केहलाते हैं क्लियर हो घञा हम अंत्रिक प्रत्न वांश गोलें अब देखे हैं अभ्यांदर प्रत्न वे पांछा प्रदग करें थाजिया है ति वहाज अब इसे ख़क कहते हैं कि और आधें पृफफश में तरफ वह कंने को दाद हुआ है हिक है चालते हैं जट दब कोे अभीयान दर स्ट कोकथरी में के लिए झाल होअँ प्रकाति है और पांस त् Reports प्रयापनु. तो इसके लिए किये जाएंगे तो आपके जो इस पार्ष व्यांजल है इस पार्ष व्यांग वर्थ जो है जिनको आपके केते हो उदित्वार्थ जिनको आपके केते हैं वर्गीअ वर्ण इनका प्रयात्नं है जब आपके जाएंगे जैन्डीर जो इसा समय बड़ता है जो के इस पर्ष विल्जन वर्ड में वो कितने हैं आपके टोटल 25 है जानी कि कासे लेकर मां तक ना कासे मां तक के जो वर्ड है उनका जो आभ्यांतर प्रत्न है वाग कैसा होगा इस प्रेश्टर आभ्यांतर प्रत्न ना जाएगा तो इस प्रेश्टर प्रत्न जो है आपका वगला इस पर्ष वर्ण में किया जाता है तो इस प्रेश्टर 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 आएगा जो आपके अंतरस्थ है अंतरस्थ वर्ण में वहां किसने प्रत्न प्रत्न है तो इस प्रेश्टर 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 प्रेश् spreisht prathna , clear? बढी Calm wibrit prathna wibrit卜 ठीजा का है जिके में में फारे स्वाल है तंचे पुश्में नहीं तर histori लगद लगाते हैं Vibrit के इसे ढंदगे clear? में तक बहते है कि बान दो lotta stomach कि अच बत्या शुड़ा it समय श्लों का रभाबेश दे लें आपक इसन विफ्रेट वहला. क्या है इसन विफ्रेट आप इसन वेप्रे कि अगा तरह ज़ु आपक करें के तो यहँआ पर युआ現在 बिउतर हा तो जू आपक युट outside प्रत्या आत्मचे तो शन्पृत्या हा ठीके और इसमें यान प्रत्या हा यह आपको यह में रखते मुझे चलता है तरह आपको यह सम्रिच प्रत्या है और वो भी दर्शा में रिश्व अ है जब लोकेइक प्रयों प्रयों की प्रयों किया जाता है ताव यह जो है वह संवरिफ होता है लोकिक प्रेव में इसका जो रिस्व अ है वह अगा जब लोकिक प्रेव की अपस्था में होता है रिस्व गां व्याकन की प्रेव की अंतरगर लोकिक प्रेव में ही इसका जोह एप्रेव संप्रीट माना जा था है वागई जो क्रिया के बजा हुँटरगर.. व्यात्रां के बच्परिया के हुटरगर.. व्यात्रां के प्रिया में.. क्या होगा विवरित होगा विवरित होगा ओ और भाकी लोगिक प्रयोग की अरदा मेmind, इशत प्रेस्ट प्रेवर के अंतरद स्पर्शवान आएंगे, इशत फ्र關係 के अंतरद अधस्थ बनायंगे विवरित के अंतरद सहें समर आजाएंगे और इंटर फिब्रेट के अंदर्द कुष्णू आना आएंगे और सब्रिट के अंदर्द के अंदर्द के ना जाए प्रियर हो गया मैं कुछ देखतर वाली बात नहीं है बहुत हीजी है पॉर्शन बहनते हैं और आपको यह सब जो है सब्सक्राइब करना है जैसे हमारा यह जो है सब्सक्राइब तो हो जाएगा उसके बाद हम आपके सामय जो है पोश्चु सीरीज इसकी लेकर आएंगे जिसे आपके जो है जितने भी आपके डॉट्स होंगे वह भी प्रयास करते हैं वह क्या करते हैं वाही प्रत्न करते हैं और टोटे किसे वाही प्रत्ना आके ज्यावा इसके लिए आपके पास एक छोटी सी ट्रिक है वह मैं बता रहते हुआ है अगर आपको याद हो जाता है थे तो बहुत अच्छा रहेगा कि जब एक्जामा पूछ जाता है तब हम बहुत यह कंफ्यूज हो जाते हैं तो इसके लिए आपके लिए जो ट्रिक है यह रहें एक दो में एक दो में अगोष् विश्वास यारी एक और दो प्रव यहां पर क्या है सबसे पहले हमेरे के वर्ट का वर्ट का पहना पर दूसरा वर्ट के वर्ट निकाया है यारी कि तब पाचों ही जो आपके बर्गें सब आजाएंगे जैसे आपके पूझे को वर्ग है का वर्ट का वर्ट का पहले का वर्ट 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 इसे में तरिकेट ने अगर हम न की बात करें जंसर तो और त्भ औरन की तो त और ट फ्फ जंसर然 या यान की बड़का के अंवी कि न क्याल्टन आत गिन घंच्र और दूसरा त ध झालकर दत ऱ्फा और फुल्ट फ सारे बर्ड ठिकर और किसके ताप्वे में बता देनु ये किसके अवितर दताई अगोश सबसर पहने का आपका दिमिकलिए क्यानि क्या आपका अगोश वी से वीवार और स्वास इसको आपकर देखते हैं तो क्या होगा एक दो में अगोश विश्वास यानि वर्ग का पहला दूसरा वर्ग ये जो आपके दसोही वर्ण है इनका जो बाहिये प्रत्न है वह कोल सा है अगोश विवार और स्वास इसके अलावा इसके अलावा कुछ और भी है वो भी बता जाती हूं इसके अलावा आपके यहां पर प्लस करके बता जाती हूं एक आएगा आपका विसर्ग विसर्ग के साथ आएगा आपका जिवहा मूल जिवहा मूल यह जो आपके दोनों ही वर्ण है अर्द विसर्ग का क और अर्द विसर्ग का ख ठीक है यह ना क अर्फा दोनों आ रहे अब अर्ध विसर्ग होंगे तो वह आ जाएंगे आएंगे ना ठीक है आप देखें आप फिर आगे आपका उपदवानी है पा पर यह ना इसके अलवाब आप देखेंगे एक चीज़ और है और ये है आपके यम वर्ण किसी भी वर्ण का एक दो तीन चार याद रखना है एक दो और उसके पीछे क्या आना चाहिए किसी भी वर्ण का जो है पंचम वर्ण आपका आजाता है ठीके आगे बार समझ में कोई दिक्कत है इसमें बिल्कुल नहीं होनी चाहिए बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए बाई ये प्रतन लेकि अभ्यांतर प्रतन तो पांच है और जल्दी याद हो जाते हैं केस पर्ष बेंजन है फिर उसके बाद क्या आ जाएगा अंठस्त है फिर आपके स्वर है फिर यह सारे चीज़े आपको याद हो जाती जल्दी अब यहां पर क्या होता है बाहिए प्रत्ने के अंतरगत टोटल 11 है आपको विवार स्वास अगोश ऐसा याद करना पड़ेगा फिर उसके बाद आप देखेंगे क्या है ट्रिक के अनुसार मैं आपको बता रहे हूं ट्रिक क्या है हमारी एक दो में अगोश विश्वास तो वर्ण का पहला दूसरा वर्ण किसके अंतरगत आता है अगोश विवार और स्वास में आता है इसके साथ विसर्ग हो गया तीनों ही शा तीनों ही शा भी आपको लिख लेना चाहिए तालव्य मुर्धन्य और दंतव्य यह ताजी चीजे इसके अंतरगत आपके आती है किसमें आती है विवार स्वास और अगोश के अंतरगत ठीक है चले नेक्स्ट चले सुन्दर्ता से समझा देते हैं आपको आराम से आपको आ जाएगा अब देखें आपके बाई यह प्रतनाम ने तीन पढ़ लिए हैं अब तीन हो रहे हैं आपके संवार नाद और गोश ना तीन चार पांच है ना तीन हो गए यहां पर होगा छे होगा बेटा पर इस गलत लिख दे लग चार पांच ओछे तो कि आपको दिखें ना तंबार नाद और गोश की बात करते हैं अब इसकी भी हमको ट्रिक चाहिए ताकि हम जल्दी से इसको याद करने हैं ना तो क्या करेंगे ना देखिए क्या करते हैं इसको देखिए चार पांच छे की गोशना ऐसे लिखना है ना ये तो गोशना ये पर आपको लिखना ऐसे गोशना ठीके ना चार पांच छे की गोशना इसको हम आसानी से पढ़ेंगे और एकदम से हमारे ट्रिक हमें पता चल जाएगी अब देखो क्या होता है ये ना इसमें ऐसे नहीं तीन चार पांच होगा ना तीन चार पांच की गोशना एक डो में अगोशन विश्वास हो गया पहला तो और दूसरे जो आपकी ट्रिक है वो है आपकी तीन चार पांच की गोशना तीन चार पांच की गोशना करते हैं तो वर्ग का प्रतेक वर्ग का तीसरा चोथा और पांचवा वर्ण इसके अंतरगत आता है किसके अंतरगत गो ते गोश ता ते समवार और ना ते नाद clear बहुत अच्छे तो तमच में आगे आप लोगों को समवार नाद गोश है ना तो तीन चार पांच की गोशना करनी है एक दो में अगोश विश्वास करना है और तीन चार पांच की गोशना करनी है तो यानि कि वर्ण का तीसरा चोथा और पांचवा जो वर्ण है वर्ग का तीसरा, चोथा और पाँचवा जोगवाण है वहाँ किसके अंतरगत आता है? गोश में, तमबार में और नाद में ठीक है ना? तो कव अरग से देख लेते हैं का ख़व उसमें आ गया? गा, गा, गा पिर चा, जा, जा, या, पिर ता ता ले लेते हैं पिर ले, ता, ता उसमें आएगा ना? तथा आ गया, तथा द, ध, न, ता ले लेते हैं, तथा, ड, ध, न, और आगया आपका रास्ट पवर्ग ना? पफा आ गया, पफा ब, भ, म ठीके, ये जो आपके वर्ण हैं, ये सारे वर्ण किसके अंतर गताएंगे? ये सारे वर्ण आएंगे आपके समवार नाद और गोश में, यानि कि गोशना में तीन, चार, पाँच की आप क्या करोगे? गोशना करोगे ठीक है यह हो गया अब इसके साथ आपके अब जो क्या बच्चे हुए है आपको वो देखना है विशर्गूस में आ गया उसमें शा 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 आ गया यानि कि आपका अगर एक तरीके से देखे तो शल प्रत्याहार उसके अंतरगत आ गया है तो अब यहाँ पर आएंगे आपके अंतस्थ अंतस्थ वर्ण चारों ही अंतस्थ वर्ण यह वर्ण यह याद रखना है अंतस्थ वर्ण आ गये इसके अलावा आजाएगा आपका क्या बच गया है अनुस्वार इसके अलावा आजाएगा आपका ह यह जो शल प्रत्याहार का एक वर्ण रहा है वो आ गया और एक क्यों आ गए यह ना वान यहो कह से अगये तीसरा चोथा जो है वर्ण वह इसके अंतरगत आजाएगा इसने जो है आपके जो एह आकपके यह नहीं लगत पहला और दूसरा आ गया और इतंक अंतरगत तीसरा और चोथा आ जाएगा चिके यह यहाँ पर complete यहाँ पर आपका हो गया है तो हमने 11 में से 6 हमने देख लिए हैं क्या क्या देखें हैं एक आपका देखा हैं विवार स्वार और अगोश यानि एक दो में अगोश की गोशना एक गोश में विश्वार और 3-4-5 की गोशना यानि कि 6 आपके टोटल जो आपके बाहिये प्रत्न है वो आपके रेडी हो गया है तिके अब हम चलते हैं आगे अब देखिए आपके सात्वा और आठवा नमबर का जो बाहिये प्रत्न है भूलना नहीं है न हम पढ़ क्या रह बाहिया प्रत्न पढ़ रहे हैं और उसके अंतरगत अब आपका आता है क्या आता है आपका तरुस्य आयगा कि अलत्व प्राणोर महा प्राब अगय के अलत्व प्राण की बात करें तो बहुत ही इसी है न यहाँ पर आप देख लेजे, अल्प प्राण में आएगा, प्रतेक वर्ग का, प्रतेक वर्ग का, अना, क्या आजाएगा? पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण, क्या आएगा? पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण, और उसके साथ आएंगे, आपके, क्या आजाएंगे? अन्थास्त चारों ही वर्ण आ जाएंगे पहला और तीसरा है तो इसका मतलब आपका यम वर्ण है वो भी कहता पहला और तीसरा यम वर्ण इसके अंतरगत आ जाता है आपको थोड़ी सी बस पाइकोलोजी लगानी है यहाँ पर और कुछ भी नहीं करना है ठीक है जो आ चुक इसको एक बार में ठाल लेते हैं हम फिर हम इसको पड़ते हैं अब बेगे तीसरा पांचवा और वर्ण में का और जो होगा आपका उसके अंतरगत आ गया का को छोड़ना है गगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग थद, ट होगें, ए उना, ट थद धन, पा, पभ भ म, ट एक ये आपके क्या हो वे हैं? अल्प प्राट, और अल्प प्राट किसे कहतें हैं? जिसको बोलने में कम हवा जो मुख से निकलती है या कम प्रयात करना पड़ता है ना हवा जो मुख से हैं सिद्धी निकल जाती है कग अराम से बोल सकते हैं उनको उनको कहते हैं अल्प प्राण प्राण यानि वायू जिसमें थोड़ी सी वायू जो है बाहर निकलती है और पहला और तीसरा पहला और तीसरा यह आपके क्या हो गए है यमबन हो गए है ठीक है नेक्स्ट चलो यह तो फ्रीवेस हो गया अब है हमारा महाप्राण महाप्राण की अगर आप बात तरोगे है ना तो महाप्राण के अंतरगत क्या क्या आ जाएगा वर्ग का है ना यानि की प्रत्येक वर्ग का सॉरी पहला दूसरा नहीं दूसरा और चोथा क्या बचा है अब तो दूसरा और चोथा वर्ण आएगा ठीक है जैसे की कवर्ग का देखो के तो क्या हो गया ख और ग फिर क्या आता है च छ और ज फिर और तथड़ ध दूसरा और क्या आजाएगा आपका चोथा आ गया है ठीक है पिट़ थड़ ध फिर क्या बचा प फ ब ब भ ना यह आतके दूसरा और चोथा वर्ण है ये आएगा ठीके यहां तक हो गया अब हुआ उसमें क्या कहा था अंठस आएगा तो इसमें क्या आजएगे आपके शन प्रत्याहर आजएएगे ना show उश्म प्रत्याहर भी याद रहता है उश्मवर्ण ठीक है? उश्मवर्ण भी कितने है? चार, सिनो, शा और आपका क्या आ जाएगा? हा आ जाएगा ठीक है? लिख दूँ श, श, त, हा ये हो गए आपके? उश्म हो गए? और प्लस में आपके यमवर्ण का दूसरे और चोथा वर्ण यहाँ पर आपके इसके अंतर गट आएंगे, महा प्राण जिसमें जो प्राण है उसमें प्राण वायू में अधिक प्राण वायू निकलती है ख, आप बोलेंगे ठ, ठ, ठ इस तरीके से बोलेंगे? तो जो आपके वायू है वो बहुत ही बेख से निकलेगी, चीक है? यहाँ तक हम पुँछ गए हैं और आगे चलते हैं चलिए अब देखिए आपके जो स्वण है, हैना लास्ट के जो आपके बचे हैं, तीनों ही बाहिये प्रत्न, उनको भी देख लेते हैं तौ आपके जो स्वण है, उन तीनों के तिन तिन बाहिये प्रत्न होते हैं और ये सारे जो बाहिये प्रत्न हैं वो आपकी किस से जुड़े हुए है स्वर से जुड़े हुए है याना उद्धात जो होगा आपका उद्धात क्या है उच्चे रुद्धात उच्चे रुद्धात ठीके या उच्च यानि उच्च यानि याद रखना है उच्च यानि कि उच्चरन थान के उपरी भाग से जो पर निश्पन होते हैं या बोले जाते हैं उच्चरत होते हैं याना निश्पन होते हैं उन्हें उद्दात कहा जाता है देखें समझ में आ रहा है लिखू क्या देखें तालू आधी उच्चारण इस्थान तालू कल मैंने गलत लिख लिया था आप लोग आज सही कर ले ना इसको ठीके ना उसमें तालू पढ़ना तुला मत पढ़ना तालू आधी उच्चारण इस्थान ना क्या है तालू आधी उच्चारण इस्थान में उपरी भाग से निश्पन स्वर यहां पर स्वरों की बात करेंगे हम स्वर क्या होते हैं स्वर उद्दात होता है और इसका सुत्र क्या है यह आपको याद करना है सुत्र यह है इसका सुत्र उचेर उद्दात हो कितनी बार ऐसा कैसा एक्जाम में आता है और यहां पर जो एक इंपॉर्टन चीज है वो यह है कि इसका कोई चिन नहीं होता उद्दात का कोई चिन नहीं होता इस तरीके से यह तरह क्या है आपके उद्दात है उचेर उद्दात उच्चर अनिस्थान के उपरी भाग से निश्पन जस्वर हैं उन्हें उद्दात केते हैं उद्दात का कोई चिन नहीं होता है अब आता है आपका पहला तोगे उद्दात तूसरा है आपका अनुद्दात अनुद्दात ठीके इसका सुत्र होगा वो क्या होगा क्या होगा इसका सुत्र उच्चे रूद्दात उगे और अनुद्दात को करेंगे तो निश्चे रूद्दात निश्चे रूद्दात निश्चे रूद्दात नुद्दात ठीके इसका क्या है सुत्र है अब इसका क्या होगा वहीं वहीं होगा इसका देखो इसका उपरी स्थान से बोल रहे तो इसका क्या होगा निश्च्पन्दता इसके कहां प्योगी नीचे के अध अध भाग से यहां पर लिखेंगे हां तालू आधी पुचारण इस्थान में निचले निचले गलग लख रहे होगा निचले यानी अध हो निचले भाग से निश्पन्न तुवर अनुदात होता है ठीके? आगै पात समझ में यानी निचेर नुदात यानी तालू आधी उचारण स्थान के निचले भाग से निश्पन्न जो स्वर होगा बहा क्या होगा? अनुदात होगा और अनुदात की? चिन्न क्या है? अनुदात का चिन्न क्या होगा? नीचे पड़ी हुई इस प्रकार की रेखा इस प्रकार का इसका चिन्न होगा जैसे आप लिखोगे अब ये तो उद्दात होगया इसको अनुदात बनाने के लिए क्या करेंगे? नीचे रेखा किज लेंगे पड़ी हुई जो रेखा होती है वह होता है आप भी देख लीजिए आ को अनुदात बनाने के लिए नीचे एक रेखा किचोगे इको भी इसी प्रकार से इसको हम लिखते हैं तो अनुद्धात का क्या है? चन्न है, नीचे आड़ी रेखा या पड़ी हुई रेखा इसको हम कहते हैं, ठीक है? इस प्रकार की रेखा नीचे होती है, प्रतेक स्वर के नीचे अब एक और बसता है आपका, वो है आपका, क्या हो जाएगा? स्वरित स्वरित जो स्वरित है, उसका जो सुत्र होगा, वो होगा समाहार स्वरित समाहार स्वरित ये क्या है? इसका सुत्र है याद रखना है, ना? उद्धात और अनुद्धात का स्वरित होता है, ना? समाहार करना है, उद्धात और अनुदाथ्ट का समाहार यानि मिलाना समाहार स्वरित होता है clear? आप देखो इसका जो अपना चिन्न है ना? इसका जो अपना चिन्न है वा केचा होता है? उपर खड़ी रेखा के रूप में होता है इसका चिन्न जो है वा केसा होता है? उपर खड़ी रेखा के रूप में होता है यानि कि A क्या करोगे? अगर A लिखोगे तो उसके उपर एक आड़ी रेखा खिचोगे किसी प्रकार से आप अगर आ लिखा है आपने तो इसके उपर भी क्या होगी? एक आड़ी रेखा आएगी इस प्रकार का चिन्न आप देखोगे तो ये किस प्रकार का है स्वरित स्वर कहा जाएगा प्लियर हो गया दिक्कत तो नहीं है आप मुझे कमेंट कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि समझ में नहीं आया है कोई चीज तो मैं आपको वापत बता देती हूं तिक अब चलते हैं देखिए कुछ इंपोर्टन ऐसे जो है आपकी सामने देखिए पूछा जाता है कि आपके जो स्वर हो या व्यंजन हो उसके अभ्यान तर प्रतन कितने माने गए है इसके अगर हम बात करते हैं तो हम देखते हैं देखिए चार चार बाहिए प्रतन जो है आपके व्यंजन के व्यंजन के व्यंजन के लिख लिजें इंपोर्टेंट करके व्यंजन के बाहिए प्रतन यानि प्रत्यक व्यंजन के अगर आप बाहिए प्रतन बोलोगे तो वहां कितना होगा ना कितने होते हैं चार बाहिए प्रतन होते हैं प्रत्यक व् किसके प्रत्यक व्यांजन के अगर हम बार्थ करें तो बाईए प्रत्न कितने होंगे चार होंगे और व्यांजन के अगर आप कहेंगे कि आभियांतर प्रत्न व्यांजन का अगर आभियांतर प्रत्न है वहां कितना होता है तो केवल एक होता है ठीक है अगर पूछे कि व्यंजन के प्रत्न कितने हैं दोनों को मिलाकर तो क्या वो लोगे पांच होते हैं ठीक है यह आपको लिखना है इंपॉर्टन्ट है व्यंजन के बाहिये प्रत्न कितने हैं पांच होते हैं ठीक है नेक्स दिखो, नेक्स लिखो, नेक्स क्या होगा आपका, बहाई ये प्रत्नामने, स्वर के, अब हम स्वर के देखेंगे न, स्वर के, प्रत्यक्ट स्वर के, ऐसे लिख लेंगे, प्रत्यक्ट स्वर के, बाहिए प्रत्न कितने होंगे total? गिन भी सकते हो आप मैंने सब बता दिया है न? कितने होंगे? 3 बाहिए प्रत्न कितने माने जाएंगे? 3 माने जाएंगे और प्रत्न एक स्वार के बाहिया आभयांतर प्रत्यक्स्वर के अगर हम बात करें तो कितने होंगे? आप यह अंतर प्रत्ने भी कितने होंगे एक होंगे इसका मतलब प्रत्यक स्वर का अगर हम देखें कि प्रत्न पुल यत्न कितना है तो कितने होंगे चार होंगे और वेंचन के कितने होंगे पांच होंगे यह कोशन पूछे जाते हैं अब मैंने आपको पूरे जो है उच्छ पर प्रैत्नों की बात कर लिए हैं अब आप गर पर आराम चेकल सकते हैं गर्ण से जो भी आपके चाहिए विजन्हों या स्वार हो दोनों के ही प्रैत्नों को आप निकाल सकते हो कैसा केसे निकालेंगे एक हैं रमवार विबार स्वास इसमें कौन कौन से बढ़न आ रहे हैं तो इस तरीके से आप इन सारे को निकल कर आराम से गर पर प्रेक्टिक कर सकते हैं तो आज के लिए इतना ही आशा करती हूं आपको यह टॉपिक है बहुत क्लियर समझ में आ गया होगा धन्यवाद